हैलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आपको पता है कि class 12th के बोर्ड एग्ज़ाम के लिए हम फास्ट ट्रैक रिवीजन का एक सीरीज हमने स्टार्ट किया है और इसमें हम कर रहे हैं फास्ट ट्रैक रिवीजन। और फास्ट ट्रैक रिवीजन करने के लिए हम बना रहे हैं वेरी short notes. हर एक यूनिट के वेरी short notes हम बना रहे हैं, जिससे आप एग्ज़ाम से पहले दिन बहुत तेज़ी से अपना रिवीजन कर सकें। ठीक है, तो आपको पता है कि हमने सबसे पहले क्या किया था, class 12th का जो पहला यूनिट है ठोस अवस्था, इस ठोस अवस्था के short notes आपको बनवाए थे और जिसका पीडीएफ भी मैं बहुत जल्दी आपको दे दूंगा। टेलीग्राम चैनल पर आपको बहुत जल्दी पीडीएफ मिल जाएगा। ये वीडियो नंबर 1 हमने कवर कर लिया था और इसमें हमने पढ़ा था ठोस का, ठोसों का वर्गीकरण। इसमें बताए थे ठोस दो प्रकार के होते हैं, क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोस। उसके बाद हमने क्रिस्टलीय ठोसों का वर्गीकरण करा था, जिसमें हमने पढ़ा था आयनिक ठोस, सहसंयोजक ठोस, धात्विक ठोस, आण, उसके बाद आणविक ठोस और फिर आणविक ठोसों के प्रकार भी बताए थे। इसके बाद आपको क्रिस्टल जालक या त्रिवम जालक बताया था और उसके बाद आपको बताया था इकाई सेल या एकक कोष्ठिका किसे कहते हैं। फिर हमने पढ़ा था एकक कोष्ठिका के प्रकार और एकक कोष्ठिका के प्रकार के बाद हमने पढ़ा था एकक कोष्ठिका यानी यूनिट सेल में कुल कणों की संख्या ज्ञात करना। तो इतना काम हमने कर लिया था, लगभग 50% हमने पहले यूनिट को कंप्लीट कर लिया था और आज हम स्टार्ट कर रहे हैं इसका अगला 50% पोर्शन, यानी आज हमारा शॉर्ट नोट वाला पहला यूनिट कंप्लीट हो जाएगा। तो पहले यूनिट में केवल हम इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को ही ले रहे हैं और वेरी short notes आपको बनाने चाहिए जिससे आप बहुत जल्दी अपना फास्ट रिवीजन कर सकें। तो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं class 12th का short notes का वीडियो नंबर 2 और ये ठोस अवस्था का सेकंड पार्ट है, यानी ठोस अवस्था का लास्ट पार्ट। और इन दो वीडियोस में ही और इन दो पेज में ही हमारा पहला यूनिट फास्टली रिवाइज हो जाएगा। तो आज हमें सबसे पहले पढ़ना है संकुलन। संकुलन का क्या मतलब होता है? देखो, संकुलन का मतलब होता है अवयवी कणों की ऐसी व्यवस्था कि उनके बीच रिक्त स्थान बहुत कम हो। मान लो आपके पास अवयवी कण है किसी क्रिस्टलीय ठोस के और उन अवयवी कणों की ऐसी व्यवस्था है कि उनके बीच रिक्त स्थान बहुत कम है, तो आपको समझ जाना चाहिए कि वो संकुलन कैसा है, वो निबिड़ संकुलन है। आप इसे निबिड़ संकुलन भी कह सकते हो, पैकिंग या क्लोज्ड पैकिंग आप कह सकते हो। और आपको पता है कि संकुलन या निबिड़ संकुलन या क्लोज्ड पैकिंग तीन तरह की होती है। यदि आपको वास्तविकता में क्लोज्ड पैकिंग तक पहुंचना है, निबिड़ संकुलन तक पहुंचना है, तो पहले तो आपको वन डी से गुजरना पड़ेगा, यानी एक विमीय निबिड़ संकुलन तैयार करना पड़ेगा। उसके बाद द्विविमीय निबिड़ संकुलन यानी टू डी क्लोज्ड पैकिंग आपको तैयार करनी पड़ेगी, और टू डी क्लोज्ड पैकिंग से हम तैयार कर पाते हैं थ्री डी क्लोज्ड पैकिंग यानी त्रिविमीय निबिड़ संकुलन। अब बच्चे सोचते हैं कि सर एग्जाम में जब निबिड़ संकुलन या संकुलन का क्वेश्चन आएगा तो क्या उसमें एक विमीय या द्विविमीय के भी क्वेश्चन आएंगे? तो मेरा जवाब है कि बहुत कम चांस हैं। एग्जाम में जो क्वेश्चन संकुलन के ऊपर आता है, निबिड़ संकुलन के ऊपर, वो त्रिविमीय निबिड़ संकुलन का ही आता है। इस चीज़ को ध्यान रखना है सबको। मतलब निबिड़ संकुलन या संकुलन का मतलब अवयवी कणों की ऐसी व्यवस्था कि मैं एक दूसरे के बहुत पास पास हों, उनके बीच रिक्त स्थान बहुत कम हो। एक विमीय, द्विविमीय और त्रिविमीय होते हैं। उसके बाद अगला टारगेट है हमारा समन्वय संख्या या उपसह संयोजन संख्या। आपको पता है ना सबको, समन्वय संख्या या उपसह संयोजन संख्या को इंग्लिश में हम कहते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर। और इसका मतलब क्या होता है, कोई भी क्रिस्टलीय ठोस है और उस क्रिस्टलीय ठोस में जो हमारा एक अवयवी कण है वो अपने पास वाले कितने अवयवी कणों को टच करता है, इस संख्या को हम कहते हैं समन्वय संख्या या कोऑर्डिनेशन नंबर। तो एक कण अपने समीप वाले जितने कणों को स्पर्श करता है उसे हम कहते हैं समन्वय संख्या या उपसह संयोजन संख्या, या इंग्लिश में आप कह सकते हो कोऑर्डिनेशन नंबर। ठीक है, उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट इसके ऊपर संकुलन। संकुलन तो हम यहाँ लिखेंगे, जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ उन्हीं को मैंने लिखा है। संकुलन के प्रकार तो यहाँ लिखेंगे और लिखेंगे उसका दूसरा नाम या रूप क्या है, और उसमें एक यूनिट सेल में कितने अणु होते हैं और समन्वय संख्या कितनी होती है इस संकुलन में किसी कण की, और उदाहरण, ठीक है, उसके एग्जाम्पल्स। तो यदि घनीय निबिड़ संकुलन की बात करें, घनीय निबिड़ संकुलन को हम इंग्लिश में कहते हैं क्यूबिक क्लोज्ड पैकिंग। तो घनीय निबिड़ संकुलन में आप कह सकते हो इसे एबीसी एबीसी रूप, एबीसी एबीसी भी आप इसे कह सकते हो, यानी पहली परत जैसी चौथी परत होती है, दूसरी परत जैसी पांचवी परत होती है, ठीक है, यानी तीन परतें अलग-अलग तरह की होती हैं। तो अणुओं की संख्या, ये जो घनीय निबिड़ संकुलन या सीसीपी है, इसमें अणुओं की संख्या कितनी होती है, चार। एक यूनिट सेल में चार पार्टिकल्स होते हैं और समन्वय संख्या होती है बारह, कोऑर्डिनेशन नंबर बारह होता है। ये इंपॉर्टेंट है, इसे बिल्कुल पक्का करके जाना है। और ये इसके एग्जाम्पल हैं C A S R, A L, N I, C U और अक्रिय गैस। अक्रिय गैस यदि ठोस अवस्था में हो। दूसरे प्रकार का जो इंपॉर्टेंट संकुलन है वो है षटकोणीय निबिड़ संकुलन या हेक्सागोनल क्लोज्ड पैकिंग। मतलब ये दोनों संकुलन ही क्या है, थ्री डी हैं, त्रिविमीय निबिड़ संकुलन है, ध्यान रखना है। त्रिविमीय निबिड़ संकुलन से ही क्वेश्चन आने के सबसे ज़्यादा चांस होते हैं एग्जाम में।
इस संकुलन को हम कहते हैं A B A B A B संकुलन। इसमें दो परतें अलग अलग तरह की होती हैं, पहली परत जैसी तीसरी परत होती है। और इसमें एक यूनिट सेल में टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने होते हैं, छः, और समन्वय संख्या इसकी भी बारह होती है। और इनके अलावा जितने भी यहाँ डी ब्लॉक तत्व आए हैं उनके अलावा शेष डी ब्लॉक के जो तत्व हैं उनमें एच सी पी व्यवस्था यानी हेक्सागोनल क्लोज्ड पैकिंग या षटकोणीय निबिड़ संकुलित संरचना पाई जाती है। ठीक है, उसके बाद अगला टारगेट आता है संकुलन क्षमता का, कि संकुलन क्षमता किसे कहते हैं या पैकिंग एफिशिएंसी किसे कहते हैं। तो वैसे तो अलग-अलग प्रकार की यूनिट सेल की संकुलन क्षमता एग्जाम में पूछी जाती है, पर फिर भी आपको एक बात ध्यान रखनी है कि संकुलन क्षमता का आपको सूत्र और परिभाषा आपको याद होनी चाहिए। क्रिस्टल जालक के अवयवी कणों का आयतन, मान लो कोई क्रिस्टल है उसमें जितने भी अवयवी कण हैं उनका आयतन और क्रिस्टल जालक का कुल आयतन, तो इसके अनुपात को हम कहते हैं संकुलन क्षमता। इसे आप क्रिस्टल जालक के अलावा यूनिट सेल भी लिख सकते हो कि यूनिट सेल में जितने भी अवयवी कण हैं उनका आयतन तथा पूरे यूनिट सेल के आयतन के अनुपात को हम संकुलन क्षमता कहते हैं, या यूनिट सेल के जगह आप क्रिस्टल जालक शब्द का भी प्रयोग कर सकते हो। क्रिस्टल जालक में जितने भी अवयवी कण होते हैं उनका कुल आयतन बटे क्रिस्टल जालक का कुल आयतन, तो इन दोनों के अनुपात को हम कहते हैं संकुलन क्षमता। उसके बाद आते हैं हम, इंपॉर्टेंट है फिर एक क्वेश्चन, रिक्तियां। फिर इंपॉर्टेंट है रिक्तियां की रिक्तियां क्या होती हैं। आपको पता है कि जब निबिड़ संकुलन में बहुत सारे अवयवी कण एक दूसरे के बहुत पास-पास व्यवस्थित होते हैं, यानी निबिड़ संकुलन होता है, तो इतने पास-पास होने के बावजूद भी उनके बीच में कुछ स्थान खाली रह जाता है और उस खाली स्थान को हम क्या कहते हैं, रिक्तियां या वैकेंसी या वॉइड्स। और रिक्तियां आपको सिर्फ थ्री डी में याद करके जानी है, थ्री डी में, त्रिविमीय निबिड़ संकुलन में रिक्तियों के बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए। तो त्रिविमीय में रिक्तियां होती हैं दो प्रकार की, एक तो अष्टफलकीय, एक तो चतुष्फलकीय। दोनों को ध्यान रखना है। अष्टफलकीय रिक्ति बनी होती है छह गोलों से और चतुष्फलकीय रिक्ति बनी होती है चार गोलों से। देखो ये छह गोले हैं ना, यहाँ तीन नीले गोलों के ऊपर तीन लाल रंग के गोले रखे हुए हैं, तो छह गोले हैं, तो ये रिक्ति हमारी अष्टफलकीय रिक्ति है। और ये इसमें चार गोले हैं, तीन नीले गोलों के ऊपर एक लाल गोला रखा हुआ है, तो हम इसे कह सकते हैं कि ये कैसी रिक्ति है, चतुष्फलकीय रिक्ति। तो अष्टफलकीय रिक्ति तो छह गोलों से मिलकर बनती है और चतुष्फलकीय रिक्ति चार गोलों से मिलकर बनती है। डिटेल में मैंने आपको फ्रेश वीडियोस में बहुत कुछ सिखा रखा है। और अष्टफलकीय रिक्तियों की संख्या होती है एन, जबकि चतुष्फलकीय रिक्तियों की संख्या होती है टू एन। देखो यहाँ एन या टू एन, इसमें एक जो एन संकेत हम प्रयोग कर रहे हैं, एन का मतलब है क्रिस्टल बनाने में कितने गोले या कितने अणु या कितने कण इस्तेमाल हुए हैं। एन का मतलब कुल कणों की संख्या है। मान लो कोई क्रिस्टल 100 कणों से मिलकर बना है तो उसके लिए एन का मान 100 होगा। यदि एन का मान 100 होगा तो अष्टफलकीय रिक्तियों की संख्या भी किसके बराबर होगी? एन के, यानी 100 गोलों से यदि आप कोई संरचना, कोई क्रिस्टल तैयार करते हो, चाहे वो एचसीपी हो चाहे सीसीपी हो, तो उसमें अष्टफलकीय रिक्तियों की संख्या गोलों की संख्या के बराबर ही होगी, यानी 100 होगी। और चतुष्फलकीय रिक्तियों की संख्या उसमें होगी गोलों की या कणों की संख्या के दुगनी, यानी 100 दूनी 200। तो इस तरह के वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं, आपको पता होना चाहिए। ये दो बातें जरूर पता होनी चाहिए कि अष्टफलकीय रिक्तियां छह गोलों से बनती हैं और इनकी संख्या एन होती है, जहां एन का मतलब है कणों की संख्या जो क्रिस्टल का निर्माण कर रहे हैं। और चतुष्फलकीय रिक्तियां चार गोलों से बनती हैं और इनकी संख्या होती है टू एन के बराबर, जहां एन का मतलब क्रिस्टल बनाने वाले कुल गोलों की संख्या। अब हम अगली बात करते हैं। अब हमें पढ़ना है कण की त्रिज्या आर व यूनिट सेल की भुजा ए में संबंध। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कण की त्रिज्या स्मॉल आर है और यूनिट सेल की भुजा है स्मॉल ए, इनमें क्या संबंध है? सिंपल यूनिट सेल के लिए तो होता है R is equal to A by two, बिल्कुल ध्यान रखना है। और फेस सेंटर्ड यूनिट सेल यानी फलक केंद्रित एकक कोष्ठिका के लिए होता है R is equal to A root two by four, और बॉडी सेंटर्ड यूनिट सेल के लिए होता है R is equal to A root three by four. ये तीनों डेरिवेशन मैंने आपको करा रखे हैं, पर इस चीज़ को याद करके जाना है, कहीं भी ज़रूरत पड़ जाती है इसकी अचानक। उसके बाद हम देखते हैं यूनिट सेल की संकुलन क्षमता। संकुलन क्षमता सबकी आपको निकलवा रखी है। सिंपल यूनिट सेल की संकुलन क्षमता होती है पॉइंट फाइव टू फोर, या प्रतिशतता में आप निकाल लोगे तो 52.4 percent. Face centred unit cell के लिए होती है पॉइंट सेवन फोर जीरो, या परसेंटेज में आप 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो दशमलव दो अंक आगे चला जाएगा, 74 परसेंट। और बॉडी सेंटर्ड यूनिट सेल यानी अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका के लिए संकुलन क्षमता होती है पॉइंट सिक्स एट, यदि परसेंटेज में आप इसे निकालना चाहते हो तो 68 परसेंट। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल केवल हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को ही डिस्कस कर रहे हैं और ये वेरी शॉर्ट नोट्स हैं जो एग्जाम से एक दिन पहले आप फास्टली रिवाइज कर सकते हो पूरे सिलेबस को, इसलिए बनाए गए हैं। क्रिस्टल का घनत्व का फार्मूला आपको याद होना चाहिए, D is equal to Z M upon A cube N A. यहाँ डी का मतलब क्या होता है बताओ? डी का मतलब होता है घनत्व, और जेड का मतलब क्या होता है बताओ? जेड का मतलब होता है एक एकक कोष्ठिका में कुल कणों की संख्या, number of particles present in an unit cell, एक यूनिट सेल में कितने कण हैं। और एम का मतलब होता है मोलर द्रव्यमान, ठीक है। और ए का मतलब क्या होता है? ए का मतलब होता है एकक कोष्ठिका या यूनिट सेल की भुजा की लंबाई। और एन ए आवोगाड्रो संख्या आपको पता है, एवोगैड्रो संख्या को ही कहते हैं हम एन ए।
उसके बाद अगला जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है वो आता है बिंदु दोष। देखो, मैं अपनी तरफ से पूरा प्रयास कर रहा हूँ कम समय में ज़्यादा काम करवाने का और आपके लिए अच्छे से अच्छा करने का काम कर रहा हूँ। धीरे धीरे सीख रहा हूँ इन सारी बातों को, कोशिश कर रहा हूँ कि शायद कुछ सीख जाऊँ अच्छा और तुम्हारे लिए वो फ़ायदेमंद हो और मेरे लिए भी फ़ायदेमंद हो, इसलिए लगातार प्रयास कर रहा हूँ। देर हो जाती है, ऐसा हो जाता है कि भाई डेली वीडियो नहीं मिल पा रही है, वो इसलिए ही हो रहा है क्योंकि टेक्निकल चीज़ों को सीखने में मुझे टाइम लग रहा है। ठीक है, मुझे सिर्फ पढ़ाना तो आता है पर टेक्नोलॉजी में थोड़ा पीछे हूँ, धीरे धीरे सीख ही जाऊँगा सारी चीज़ें। देखो, बिंदु दोष, बिंदु दोष ही हमारे कोर्स में है, रेखीय दोष हमारे कोर्स में नहीं है। बिंदु दोष में जो सबसे पहला है वो है रस समीकरण मितीय दोष। रस समीकरण मितीय दोष उसे कहते हैं जिसमें आयनों का अनुपात स्थिर रहता है, पता है ना, आयनों का अनुपात स्थिर रहता है। और रस समीकरण मितीय दोष चार तरह का होता है, रिक्तिका, अंतराकाशी, शॉटकी और फ्रैंकल। रिक्तिका दोष किसे कहते हैं बताओ, पता है ना रिक्तिका दोष? कुछ अवयवी कण गायब हो जाते हैं, क्रिस्टल से बाहर चले जाते हैं, तो उसे कहते हैं रिक्तिका दोष। और अंतराकाशी दोष किसे कहते हैं? कुछ अतिरिक्त कण अंतराकाश में आ जाते हैं, इसे कहते हैं अंतराकाशी दोष। देखो एक एक लाइन में खत्म हो रही बात, वैसे तो डिटेल में तो आपको पढ़ा ही रखा है, पर आपको यहाँ हिंट चाहिए कि इसका क्या मतलब है। ठीक है, फास्ट रिवीजन तो ऐसे ही होता है कि आपको हर एक चीज़ का मतलब पता होना चाहिए। शॉर्ट की दोष, शॉर्ट की डिफेक्ट, शॉर्ट की डिफेक्ट में क्या होता है, धनायन व ऋणायन समान संख्या में क्रिस्टल को छोड़कर चले जाना। धनायन और ऋणायन बराबर संख्या में क्रिस्टल को छोड़कर क्या हो जाते हैं, चले जाते हैं बाहर, जिसकी वजह से क्रिस्टल का घनत्व घट जाता है। Example NaCl, CsCl, AgBr। इस AgBr को आपको ध्यान रखना है, AgBr में शॉर्टकी डिफेक्ट और फ्रैंकल डिफेक्ट दोनों पाए जाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद फ्रैंकल दोष में क्या होता है, फ्रैंकल दोष में धनायन व ऋणायनों का समान संख्या में क्रिस्टल को छोड़कर चले जाना है, तो शॉर्टकी दोष था। फ्रैंकल देखो, धनायनों का जालक बिंदु को छोड़कर अंतराकाशी स्थल में चले आना। तो जो धनायन होता है यानी छोटे साइज का जो आयन होता है वो क्या करता है, अपना जो जालक बिंदु है जहां उसे होना चाहिए था उस स्थान को छोड़कर अंतराकाशी स्थल में आ जाता है, इसे कहते हैं फ्रैंकल डिफेक्ट। और उसके एग्जाम्पल ये लिखे हुए हैं AgCl, ZnS, AgBr। ठीक है, तो ये तो सारे थे रस समीकरण मितीय दोष। ये हमने चार तरह के पढ़े, रिक्तिका दोष, अंतराकाशी दोष, शॉटकी दोष और फ्रैंकल दोष। ये शॉटकी और फ्रैंकल दोष दोनों आयनिक ठोसों में पाए जाते हैं और ये चारों रस समीकरण मितीय दोष हैं। रस समीकरण मितीय दोष उसे कहते हैं जिनमें आयनों की संख्या के अनुपात में कोई परिवर्तन नहीं होता है।
फिर दूसरे प्रकार के दोष होते हैं अरस समीकरण मितीय दोष। अरस समीकरण मितीय दोष में क्या होता है कि आयनों का अनुपात बदल जाता है। लिख रखा है एक लाइन में, आयनों का अनुपात क्या हो जाता है, बदल जाता है। और अरस समीकरण मितीय दोष मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, एक तो धनायन अभाव दोष और एक हो जाएगा धनायन आधिक्य दोष। ये लिखा हुआ नीचे धनायन आधिक्य दोष, चाहे आप इसे पहले पढ़ लो या इसे पहले पढ़ लो, एक ही बात है। तो पहले हम पढ़ेंगे धनायन अभाव दोष, यानी धनायन की मात्रा संख्या घटेगी। धनायन अभाव दोष होता है दो तरह का, नंबर ए तो ये है और नंबर बी ये है। तो नंबर ए पहले हम पढ़ेंगे धनायन का स्थान रिक्त होने के कारण। तो धनायन का स्थान रिक्त होने के कारण में क्या होता है, कुछ धनायन लुप्त हो जाते हैं, यानी गायब हो जाते हैं, अपने स्थान को छोड़कर चले जाते हैं, परंतु उदासीनता बनाए रखने के लिए दूसरे धनायन अपनी ऑक्सीकरण संख्या बढ़ा लेते हैं। तो जब कोई धनायन अपनी जगह छोड़ के चला गया और उदासीनता बनाए रखने के लिए दूसरे धनायन को क्या करना पड़ा, अपनी ऑक्सीकरण संख्या कह दो या संयोजकता कह दो, उसे बढ़ाना पड़ा। तो ऐसे डिफेक्ट को कहते हैं हम धनायन का स्थान रिक्त होने के कारण। इसका एग्जाम्पल है एफ ई एस में, एन आई ओ में, एफ ई ओ में, टी आई ओ में, इनमें सब में डिफेक्ट मिलता है। ये उनमें मिलता है जहां जो धातु है वो परिवर्ती ऑक्सीकरण संख्या या परिवर्ती संयोजकता दिखाती हो। जैसे एफ ई तो दिखाता है ना परिवर्ती संयोजकता या ऑक्सीकरण संख्या। तो ये धनायन अभाव दोष का जो पहला प्रकार हमने पढ़ा है वो है धनायन का स्थान रिक्त होने के कारण। बी है अंतराकाश में अतिरिक्त ऋणायन होने के कारण। अंतराकाश आपको पता है जो अणुओं के बीच, कणों के बीच खाली जगह होती है, उसमें क्या होता है, अतिरिक्त ऋणायन होते हैं। अंतराकाश में अतिरिक्त ऋणायन आते हैं, इसलिए उदासीनता बनाने के लिए किसी धनायन पर अतिरिक्त धनावेश आ जाता है। यह बहुत कम पाया जाता है, डिफेक्ट बहुत कम मिलेगा। अंतराकाश में जब एक्स्ट्रा ऋणायन आ जाएंगे तो उस क्रिस्टल में उपस्थित पहले से जो धनायन है उनमें से किसी को अपना आवेश या ऑक्सीकरण संख्या बढ़ानी पड़ेगी उदासीनता बनाए रखने के लिए। तो ये दोनों तो थे धन आयन अभाव दोष। अब हम पढ़ते हैं धन आयन आधिक्य दोष। ये लिखा हुआ नंबर दो पर धनायन आधिक्य दोष। इसमें धनायन यानी धातु के परमाणु अधिक संख्या में होंगे। ये भी दो तरह के होते हैं, ए ऋणायन के स्थान पर इलेक्ट्रॉन होने के कारण और बी अंतराकाश में अतिरिक्त धनायन होने के कारण। तो ऋणायन के स्थान पर इलेक्ट्रॉन होने के कारण देखो, ऋणायन क्रिस्टल से बाहर चला गया परंतु अपने स्थान पर इलेक्ट्रॉन को छोड़ता है, अपना इलेक्ट्रॉन छोड़ के चला गया कि भाई मेरी जगह बैठा रहिए तू। जैसे कोई अपनी सीट से उठ के चला गया और अपना बैग या अपना रुमाल वहां रख के चला गया या अपना चश्मा रख के चला गया, तो ऐसा होता है <laughs> ऋणायन के स्थान पर इलेक्ट्रॉन होने के कारण। ठीक है, बस एक बात ध्यान रखना है आपको, ये तो पता चल गया कि ऋणायन क्रिस्टल से बाहर चला गया, परंतु अपने स्थान पर इलेक्ट्रॉन को छोड़ता है, वो छोड़ गया इलेक्ट्रॉन को। तो वहाँ जो इलेक्ट्रॉन वाली जो रिक्ति बनती है ना, जहाँ इलेक्ट्रॉन है वो रिक्ति ही तो है, इलेक्ट्रॉन ने उसे भर थोड़ा ही दिया। उस रिक्ति को हम कहते हैं एफ केंद्र या रंग केंद्र। ये कलरफुल होता है और नमक में येलो कलर का होता है। नमक में यदि ये डिफेक्ट हमें देखने को मिलता है। Example N A C L, K C L, L I C L, ये सब इसके एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं। और धनायन आधिक्य दोष का जो दूसरा प्रकार है बी, उसका नाम है अंतराकाश में अतिरिक्त धनायन के कारण। यदि अंतराकाश में कोई अतिरिक्त धन आयन आ जाता है तो क्या होता है? अंतराकाश में अतिरिक्त धनायन आ जाता है जो अंतराकाश में आने वाले इलेक्ट्रॉन द्वारा संतुलित होता है। यहाँ अंतराकाश में इलेक्ट्रॉन आएगा जो उसे उदासीनता को बनाए रखेगा। एग्जाम्पल जिंक ऑक्साइड। तो ये तीसरे प्रकार का जो हमारा बिंदु दोष है उसका नाम है अशुद्धता दोष। अशुद्धता दोष का मतलब साफ आपको पता चल रहा, अशुद्धि आ जाएगी। आयनिक ठोस में अशुद्धि के रूप में दूसरे परमाणु या आयन आ जाते हैं इसमें, जैसे NaCl में SrCl2 की अशुद्धि आप मिला सकते हो, NaCl में CaCl2 की अशुद्धि मिला सकते हो। तो यहाँ हमारा जो यूनिट है वो कंप्लीट हो जाता है पूरा। इतनी बातें आपको एग्जाम में बैठने से पहले ज़रूर रिवाइज कर लेनी चाहिए। देखो मैं स्टार्टिंग से आपको बताता हूँ, फास्टली बताता हूँ कि हमने पहली यूनिट में किस तरीके से कहाँ कहाँ से कितना रिवीजन किया है। ठीक है, देखो हमने सबसे पहले पढ़ा है ठोसों का वर्गीकरण, ठीक है, क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोस। फिर हमने पढ़ा है क्रिस्टलीय ठोसों के प्रकार, चार प्रकार पढ़े, आयनिक, सहसंयोजक, धात्विक और आणविक। ठीक है, उसके बाद हमने पढ़ा है, हमने पढ़ा है आणविक ठोस के प्रकार। आणविक ठोस तीन प्रकार के होते हैं, आपको पता है, अध्रुवीय, ध्रुवीय और हाइड्रोजन बंधित या अबंधित। फिर हमने पढ़ा है क्रिस्टल जालक या त्रिविम जालक, फिर इकाई सेल या एकक कोष्ठिका का क्या मतलब है, और फिर हमने पढ़ा है एकक कोष्ठिका के प्रकार कितने हैं। एकक कोष्ठिका के प्रकार में हमने पढ़ा सरल यूनिट सेल और केंद्रित एकक कोष्ठिका। केंद्रित एकक कोष्ठिका के तीन प्रकार बताए, फलक केंद्रित, अंतः केंद्रित और अंत्य केंद्रित। फिर हमने यूनिट सेल में कुल कणों की संख्या निकाल ली है चार प्रकार के यूनिट सेल में। और आज हमने पढ़ा है संकुलन का क्या मतलब है, समन्वय संख्या या उपसह संयोजन संख्या का क्या मतलब है, संकुलन रूप, अणुओं की संख्या, समन्वय संख्या और उदाहरण, दो मुख्य संकुलनों के बारे में डिस्कस किया है। फिर हमने पढ़ा है संकुलन अक्षमता के बारे में, फिर हमने पढ़ा है रिक्तियों के बारे में, अष्टफलकीय और चतुष्फलकीय दोनों के बारे में।
फिर कण की त्रिज्या और यूनिट सेल की भुजा में संबंध देखा है तीन यूनिट सेल में, और यूनिट सेल की संकुलन क्षमता अलग अलग की हमने देखी है। क्रिस्टल के घनत्व निकालने का फार्मूला देखा है। बिंदु दोष के प्रकार देखे हैं, रस समीकरण मितीय दोष, इसमें होते हैं चार प्रकार, रिक्तिका, अंतराकाशी, शॉटकी और फ्रैंकल। अरस समीकरण मितीय दोष हमने पढ़ा है, इसमें भी हमने दो प्रकार पढ़े, धनायन अभाव दोष और धनायन आधिक्य दोष, इसमें भी दो दो प्रकार थे। और तीसरे नंबर पे हमने जो बिंदु दोष पढ़ा है उसका नाम है अशुद्धता दोष। ठीक है, इस तरीके से हमारा पहला यूनिट कंप्लीट हो जाता है। अब मैं कल से या जब भी, कल नहीं तो परसों मैं दूसरे यूनिट के short notes आपके लिए लेके आऊँगा और उसे भी समझाऊंगा बहुत फास्टली। ठीक है, इन चीज़ों को समझना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और मैं भी अपनी तरफ से प्रयास कर रहा हूँ, आप भी प्रयास करो। short notes के ऊपर जो बच्चा सीधे आता है ना, मान लो कोई सोच रहा है कि शॉर्टकट ही ले लूँ बिल्कुल सीधा ही और सिलेबस को कंप्लीट ना करूँ और सीधा short notes पे आ जाऊँ, तो कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, पक्की बात है, बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है कि short notes या रिवीजन केवल उन बच्चों के लिए अच्छा होता है जिन्होंने एक बार सिलेबस को कर रखा है। सिलेबस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी रिवीजन और short notes का फ़ायदा हो पाएगा, अन्यथा नहीं। ठीक है, बस मेहनत और ईमानदारी से अपनी पढ़ाई करते रहो और अपने हैंड रिटन नोट्स ही बनाने की प्रैक्टिस हमेशा रखना। वैसे पीडीएफ मैं दे रहा हूँ आपको, टाइम की शॉर्टेज के कारण वैसे भी दी है, पर यदि आप हैंड रिटन नोट्स बनाओगे तो आपका रिवीजन, आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी होगी, क्योंकि वहाँ एग्जाम में तो लिखना ही पड़ेगा बेटे, बस। ठीक है, best of luck for your board exam and thank you very much for watching this video. Okay, bye.